रश्मिका मंदाना का फ्लाइट में हुआ नियर डेथ एक्सपिरियंस रश्मिका मंदाना के फ्लाइट हुई मिड एर खराब नियर डेथ एक्सपिरियंस शेर किया अक्टरस ने रश्मिका मंदाना का खतरनाक फ्लाइट एक्सपिरियंस किया अक्टरस ने शेर बताया कि कैसे हुआ था उनका नियर डेथ एक्सपिरियंस after her flight had a technical problem आनिमल आक्टर रश्मिका मंदाना ने अपने इंस्सिग्राम पर एक फोटो पोस्ट की है जहां आक्टरिस ने हाल ही में एक disturbing in-flight experience का सामना किया आक्टर मुंबई से हैदराबाग जा रही थी जब उनकी flight take off के बाद एक बार फिर runway पर चली वैल ये पूरा हाथसा हुआ चत्रपती शिवाजी महराज इंडरनाशनल एरपोर्ट मुंबई से जहां रश्मिका के साथ एक और actress as a co-passenger थी who was the doctor Shraddha Das जो रश्मिका के साथ बैठी हुई थी and दोनों ने साथ में almost death को experience किया रश्मिका ने पूरा ये हाथसा बताते हुए Shraddha Das के साथ एक photo post की और बताया कि वो कैसे मौट से बच गई लेकिन actually में पूरा scene क्या था तो हमें पता चला है कि रश्मिका और Shraddha मुंबई से हैदराबाद की flight पर थे लेकिन 30 minutes की बाद flight को अंजाने technical problem की वज़े से वापस बेचा गया अब इस घटना में इस situation में किसी को चोट तो नहीं आई जिस पर official flight company विस्तारा के spokesperson ने अब इस पूरे situation पर comment किया और कहा है कि टेक ओफ के तुरंद बाद विस्तारा flight UK 531 मुंबई से हैदराबाद की रास्ते में थी on 17th of February 2024 उसमें एक technical snack का पता चला जिसके बाद safety protocol के हिसाब से pilot ने as a precautionary step sight करते हुए flight को वापस मुंबई airport लोटने का फैसला किया और flight को चत्रबदी शिवार्जी महाराज इंटरनाशनल एरपोर्ट में safely land करवाया गया एरक्राफ्ट की investigation हुई and for all the passengers एक alternate aircraft का इंदिजाम किया गया well we are glad रश्मिका और श्रद्धा दोनों ही बच गई and we are really keen to see रश्मिका इन पुष्पाटू next obviously और श्रद्धास को भी हमने लास्ट खाकी तब बिहार चाप्टर में एक important role play करते हुए देखा था so guys what are your thoughts on the रश्मिका's dangerous plain experience read us all in the comment section below and for more serious updates do follow our page